नमस्कार साथियों BeeKeeping India YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो साथी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन उनको आसानी से मिल सके। साथियों, आज हम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी लेकर के आए हैं। बहुत सारे साथी जब फ़ोन करते हैं या कमेंट करते हैं तो ये पूछते हैं कि क्या हम अपना जो मधुमक्खी पालन का काम है, वो सिटी के अंदर कर सकते हैं? तो इसी सवाल का जवाब आज मैं आपको दूँगा कि साथियों, हमें मधुमक्खी पालन करते समय एक बात का विशेष ध्यान रखना होता है कि मधुमक्खियाँ जो हैं, वो फूलों में से ही जो मधुरस है या जो नेक्टर है, वो फूलों में से ही निकलता है। तो अगर आपका जो घर है, शहर में ऐसी जगह पे है जहाँ पे पर्याप्त मात्रा में फूल मौजूद हैं तो वहाँ पे आप अपनी मधुमक्खियाँ रख सकते हो। लेकिन उसमें दिक्कतें क्या क्या आती हैं कि शहर में ज़्यादातर या जहाँ पे भी बस्ती है, अगर बस्ती के अंदर आप कहीं पे भी मधुमक्खियाँ रखते हैं तो मधुमक्खियों से, क्योंकि मधुमक्खियों को डंक मारने की एक उसमें ताकत होती है तो इसलिए बहुत सारे जो लोग हैं वो मधुमक्खियों से डरते हैं कि उनको डंक मारेगी तो उनको दर्द होगा, तकलीफ़ होगी। इस वजह से बहुत सारे जो लोग हैं वो इस बात का ऑब्जेक्शन करेंगे कि आप मधुमक्खी पालन या मधुमक्खियाँ आपने कॉलोनी के अंदर क्यों रखी हुई हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से जो शहर के अंदर है वो आप मधुमक्खियाँ जो हैं वो नहीं रख पाएँगे। या उन, उसका क्या समाधान है आप उसको भी ध्यान में रख सकते हो, क्योंकि जो मधुमक्खियाँ हैं वो जब आप अपने एरिया में कहीं पे भी खाली प्लॉट में या नीचे कहीं पे भी रखोगे तो मधुमक्खियाँ जो हैं पानी के लिए जो है वो भी लोगों के घरों में या जो भी पानी का स्रोत होता है वहाँ पे, जैसे नल है या कोई और पानी, साफ़ पानी का जो स्रोत है, वहाँ पे मधुमक्खियाँ जाएँगी तो वहाँ से लोगों को डिस्टर्बेंस होगी, आपके आस पड़ोस में मधुमक्खियाँ जाएँगी। तो इस वजह से जो लोग हैं वो ऑब्जेक्शन करते हैं, अदरवाइज़ इस काम को आप शहर में भी कर सकते हैं। लेकिन पहली बात आपको बताई कि आपके जो आसपास हैं वहाँ पे पर्याप्त मात्रा में फूल होते होने चाहिए। और साथियों, कई बार जो शहर के अंदर जो, क्योंकि स्पेशली फूल लगाए जाते हैं पार्कों के अंदर या घरों के अंदर, तो वहाँ से कई बार बहुत अच्छी क्वालिटी का शहद भी आपको मिल सकता है। लेकिन बशर्ते कि आपको किस तरीके से वहाँ पे रखना है और लोगों को किस प्रकार से उसमें आपने हैंडल करना है या किस तरीके से आप लोगों के लिए एक सुविधा भी दें कि ताकि मधुमक्खियाँ उनको जो है तंग ना कर पाएँ।
तो साथियों, इसका जो मेन वो रहता है कि अगर आप मधुमक्खी पालन करना चाहते हो तो किसी ऐसी जगह में रखो जहाँ पे डायरेक्टली जो लोग हैं उनको देख ना पाए। जैसे आप छत पे फ़र्स्ट फ्लोर पे भी रख सकते हैं या फिर कहीं पे आपको जो शेड बना करके हल्का फुल्का या कोई चारों तरफ़ जो जैसे खाली प्लॉट है अगर उसके चारों तरफ़ बाउंड्री हो रखी है तो वहाँ पे भी रख सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग जब मधुमक्खियों को देखते हैं तभी उनको इस चीज़ का ख्याल आता है कि इन्होंने मधुमक्खियाँ पाल रखी हैं। तो क्योंकि कुछ मधुमक्खियाँ अगर पानी के स्रोत पे जाती हैं तो वहाँ पे ज़्यादातर तो मधुमक्खियाँ नहीं काटती हैं, और जैसे फूलों पे भी जाती हैं तो उस समय मधुमक्खियाँ जो हैं वो डंक मारना पसंद नहीं करती, क्योंकि वो अपने भोजन की तलाश में गई होती हैं, तो वहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन जहाँ पे आपने मधुमक्खियाँ रखी हुई हैं वहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो इसके लिए जैसे जो चीज़ हमें दिख रही होती है वो हमारे दिमाग में भी जाती रहती है। अगर लोगों को मधुमक्खियाँ दिख ही नहीं रही हैं तो उनके दिमाग में भी नहीं जाएँगी, क्योंकि वैसे भी अगर आप पार्कों में जाओगे तो मधुमक्खियाँ वहाँ घूम रही होती है, लेकिन कहाँ से आई हुई है वो कोई इसका ध्यान नहीं रखता। तो आप सब लोगों की नज़रें बचा करके कोई ऐसी जगह चुन सकते हैं शहर में भी जहाँ पे एक ऐसी सुविधा हो कि लोगों की नज़र उन पे ना पड़े, लेकिन मधुमक्खियाँ घूम करके अपना काम कर सकें। तो इस प्रकार से आप सब उसको कर सकते हो। और जो पानी का स्रोत है, ज़्यादातर लोगों को प्रॉब्लम तब आती है जब पानी का स्रोत उनके घर पे होता है, और मधुमक्खियाँ क्योंकि पानी के बिना जीवित नहीं रह सकती तो पानी के ऊपर ज़्यादातर जाती हैं। तो साथियों, मधुमक्खी पालन जो है शहर गाँव में कहीं पे भी किया जा सकता है, लेकिन इसके साथ ही आपको मधुमक्खियों की क्वांटिटी का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर बहुत बड़ा अगर आपने बी फार्म लगाना है तो आपका शहर में नहीं हो पाएगा, क्योंकि वहाँ पे जगह इतनी पर्याप्त नहीं होती है। लेकिन कुछ जो शौकिया बी कीपर हैं, जैसे पाँच बॉक्स हो गए, सात बॉक्स हो गए, दो बॉक्स हो गए, दस बॉक्स हो गए, तो एरिया के हिसाब से आप सब इस बात का चुनाव कर सकते हो कि आपने कितने बॉक्स रखने हैं और आपका किस प्रकार से आप शहर में उसको मैनेज कर सकते हो। अगर बहुत घनी बस्ती है और वहाँ पे फूल भी नहीं है और कोई ऐसी सुविधा भी नहीं है जिसकी वजह से मधुमक्खियाँ जो हैं अपना जो शहद इकट्ठा कर सके, तो ऐसी जगह पे करने का भी कोई लाभ नहीं है। इसके अलावा गांव में है तो गांव में भी अगर कोई ऐसी बस्ती है जो आपके साइड में पड़ती है और मधुमक्खियां जो हैं खेतों के अंदर जा कर के उसको शहद को इकट्ठा कर सकती हैं, तो वो भी एक बहुत अच्छा चुनाव होता है कि गांव में भी आप सब कर सकते हैं। अदरवाइज इसको जो सही वे में जिसको कमर्शियल लेवल पे बड़ा काम करना है उनके लिए तो फिर माइग्रेशन की ज़रूरत होती है और एक ख़ास ऐसे एरियाज़ की एरियाज़ की ज़रूरत पड़ती है जहाँ पे चारों तरफ आपके बहुत अच्छे फूल उगे हुए हों और जहाँ से नेक्टर, पोलन और पानी की सुविधा पर्याप्त मात्रा में हो, तभी आप इसको करें। तो साथियों, शहर में भी आप सब मधुमक्खी पालन को कर सकते हो, लेकिन इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है जो हमने बताया।
तो साथियों, ये थी आज की जानकारी। आगे की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो साथी हमारे चैनल पे लगातार वीडियोस को देख रहे हैं, वो कमेंट करके कुछ खास विषय पे अगर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो वो भी कमेंट कर सकते हैं। और जिन साथियों ने कमेंट किए हुए हैं और उनके अभी जवाब नहीं मिले हैं तो थोड़ा सा वेट करो, जिनको कमेंट्स हैं और जिन कमेंट्स पे वीडियो बन सकती है, उनके हम जवाब ज़रूर देंगे। और क्योंकि हर विषय का एक समय होता है और कई बार ऐसी वीडियोज़ के लिए जिस पे हमने वीडियोज़ के लिए प्रैक्टिकल कुछ शो करना है तो उसके लिए एक समय स्थिति का ध्यान रखना पड़ता है। तब हम उस वीडियो को डालेंगे तो हमारे चैनल के साथ बने रहे ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ के आपको आसानी से आप उनको देख सके और अपना नॉलेज बढ़ा सके मधुमक्खी पालन के विषय में। साथियों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.